सब्सक्राइब करिए Dr. Anuradha इनके Anuradha's Advanced Ayurveda चैनल को और बेल आइकॉन दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं vaidya Anuradha Sardey. हेल्दी बनने के लिए हमें पोषक आहार लेना चाहिए, उसके साथ रेगुलर Exercise भी करनी चाहिए। आज मैं वही आपसे शेयर करती हूँ। हम हर दिन न्यूट्रिशियस डाइट लेते हैं, लेकिन हमें उससे पूरा पोषण तभी मिलता है जब हमने खाया हुआ खाना ठीक से डाइजेस्ट हो। इसलिए आयुर्वेद में जो दिनचर्या कही है उसमें हर दिन सुबह अभ्यंग के बाद व्यायाम करने के लिए कहा है। व्यायाम मतलब जो काम करने से हमें आनंद मिलता है, हमारा शरीर स्थिर होता है, स्ट्रांग बनता है, हमारा बल बढ़ता है, उसे व्यायाम कहते हैं। हमारे शरीर को अगर व्यायाम करने से कष्ट होते हैं तो हम व्यायाम क्यों करें? क्योंकि रेगुलर Exercise से हमें बहुत Benefits मिलते हैं। लाघव, लाघव का अर्थ है कि रोज़ व्यायाम करने से हमारे शरीर में हल्कापन आता है, हमारा वज़न कम होता है, जिससे हम हमारे सभी काम स्फूर्ति से करते हैं। कर्म सामर्थ्य, व्यायाम करने से हमारा स्टैमिना बढ़ता है, इसलिए हम अपने सभी काम अधिक अच्छे से करते हैं, क्योंकि practice makes a man perfect. स्थैर्य, व्यायाम से हमारे हाथ पैर आदि सभी अवयव स्ट्रांग बनते हैं और हम स्ट्रांग रहते हैं। दुख सहिष्णुता, व्यायाम हर दिन करने से उसका अच्छा परिणाम हमारे शरीर के साथ साथ हमारे मन पर भी होता है। हमारा शरीर सभी प्रकार के कष्ट सहन कर पाता है, हमारा मन आनंदी रहता है, मन शांत और स्थिर रहता है, क्या अच्छा है क्या बुरा है ये ठीक से पहचानता है और अच्छे कर्म करता है। अगर हमारे जीवन में कोई दुखद बात हो तो हम डरते नहीं, दुख को सहन करते हैं, उसमें से योग्य मार्ग निकालते हैं। दोषक्षय, हमारे शरीर में वात, पित्त और कफ ये त्रिदोष है। हर दिन हर ऋतु में इन दोषों की निसर्गता वृद्धि होती है। हर दिन व्यायाम करने से ये बढ़े हुए दोष कम होते हैं। अगर हमने व्यायाम नहीं किया तो ये बढ़े हुए त्रिदोष डिसीजेस को निर्माण करते हैं। सुगठित शरीर, व्यायाम करने से हमारी मांसपेशियां दृढ़ होती है, इससे हम वेल शेप दिखते हैं और हमारी सुंदरता बढ़ती है। अग्निवृद्धि, हमारे शरीर में तेरह प्रकार की अग्नि है, उसमें जाठराग्नि सबसे Important है। व्यायाम से ये त्रयोदश अग्नि स्ट्रांग बनती है। हमारी जाठराग्नि बढ़ती है, जिससे हमने लिया हुआ आहार अच्छे से डाइजेस्ट होता है। रोगाः सर्वेपि मंदेग्नौ, मतलब अगर हमारी अग्नि मंद हुई तो हमें अनेक प्रकार के रोग होते हैं। रेगुलर व्यायाम करने से हमारी अग्नि स्ट्रांग बनती है और हम डिसीजेस से बचते हैं।
इस तरह रेगुलर Exercise करने से आपको बहुत Benefits मिलेंगे। Thank you.